Welcome back to our channel guys. आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि कैसे हम किसी भी पाइथन प्रोग्राम या फिर किसी भी पाइथन फाइल का डॉट exe फाइल कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, ये जानेंगे स्टेप बाय स्टेप। लेकिन उसके पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एक्चुअल में हम डॉट exe फाइल प्रिपेयर क्यों करते हैं। मान लीजिए आपने एक प्रोजेक्ट प्रिपेयर किया है, ठीक है, अपने सिस्टम पर। अब उस प्रोजेक्ट को आपको आपके फ्रेंड को शेयर करना है, तो कैसे शेयर करोगे? उस प्रोजेक्ट की जो मेन फाइल होगी उसको शेयर करोगे और उस प्रोजेक्ट के अंदर आपने जितनी भी मल्टीपल फाइल्स का यूज किया है उन सभी फाइल्स को आपको शेयर करना होगा। इससे आसान तरीका है शेयर करने का कि आप उस प्रोजेक्ट का एक डॉट exe फाइल प्रिपेयर करें और वो एक सिंगल फाइल आप आपके फ्रेंड को शेयर कर सकते हो। तो आपका शेयर करने का तरीका जो बहुत ही स्टाइलिश हो चुका है और आपको एक सिंगल फाइल शेयर करना है तो आपको शेयर करने में डिफिकल्टी नहीं होगी। सेकंड रीजन यहाँ पर यह होता है डॉट exe फाइल प्रिपेयर करना का कि आप जब भी यहाँ पर किसी पाइथन फाइल या फिर मान लीजिए कि आपने एक प्रोजेक्ट प्रिपेयर किया है और उसके लिए आपने पाइथन का 3.6 वर्जन यूज किया है, ठीक है। अब आपके जो भी फ्रेंड है जिसको आप ये प्रोजेक्ट शेयर करोगे या फिर दिखाओगे, उनके जो मशीन है उनके ऊपर पाइथन का 3.2 वर्जन इंस्टॉल है। तो अगर आप यहाँ पर सेम मशीन का जो भी वर्जन होगा वो अगर यूज नहीं करोगे तो हो सकता है कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो सामने वाले मतलब आपके फ्रेंड के सिस्टम पर रन ना हो। तो ये प्रॉब्लम से बचने के लिए आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, अपने प्रोजेक्ट का बढ़िया से एक डॉट exe फाइल प्रिपेयर कर सकते हो और अपने जो भी फ्रेंड है उसको आसानी से शेयर कर सकते हो। तो उसको भी जो भी आपका जो फ्रेंड होगा उसको डॉट exe फाइल को यूज करना या फिर कंपाइल करना या फिर एग्जीक्यूट करने में बहुत ही आसानी होगी, इसलिए हम यहाँ पर डॉट exe फाइल प्रिपेयर करते हैं। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर किसी भी फाइल को हम डॉट exe फाइल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। डॉट exe फाइल में कन्वर्ट करना बहुत ही आसान है, आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर चीजें बताई जाएगी। आपको सिर्फ दो तीन स्टेप फॉलो करना है, देन आपकी एक आसानी से डॉट exe फाइल प्रिपेयर हो जाएगी। तो फर्स्टली आपको यहाँ पर यह करना है कि pyinstaller नाम का मॉड्यूल होता है आपके पास, जो पाइथन आपको देता है किसी भी फाइल को डॉट exe फाइल में कन्वर्ट करने के लिए। उस मॉड्यूल को आपको आपके सिस्टम में इंस्टॉल करना होगा। तो उसको इंस्टॉल करने की क्या प्रोसेस है, देखिए हम इस पाइथन की सीरीज में पहले ही जान चुके हैं कि मॉड्यूल्स का क्या यूज है और पाइथन में किसी भी मॉड्यूल को कैसे हमारे सिस्टम पर इंस्टॉल किया जाता है। देखिए हमने यहाँ पर लेक्चर नंबर थ्री में ही डिस्कस कर लिया था, लेकिन मैं आपको फिर भी यहाँ पर एक बार अगेन बता दूंगा कि किसी भी मॉड्यूल को इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होता है। तो आप अपना यहाँ पर विंडोज पावरशेल या फिर अगर आपके पास विंडोज पावरशेल नहीं है तो आप कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आपको सिंपल सी कमांड लिखनी होती है पिप इंस्टॉल और उस मॉड्यूल का नाम, जो भी मॉड्यूल आप आपके सिस्टम में इंस्टॉल करना चाहते हो। तो अभी हम यहाँ पर pyinstaller का यूज करेंगे, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ pyinstaller और ये हमारे मॉड्यूल का नाम हम यहाँ पर मेंशन कर चुके हैं। इसके बाद आपको प्रेस करना है इंटर। जैसे ही आप इंटर प्रेस करोगे तो ये जो एक्सटर्नल मॉड्यूल होता है पाइथन का pyinstaller, ये इंटरनेट की सहायता से आपके सिस्टम में डाउनलोड होगा, देन ऑटोमेटिक इंस्टॉल भी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा आ रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, क्योंकि हम इस मॉड्यूल को ऑलरेडी हमारे सिस्टम में डाउनलोड कर चुके हैं तो यहाँ पर लिखा आ रहा है रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड। लेकिन ये प्रोसेस अगर आप फर्स्ट टाइम करोगे तो यहाँ पर ये मॉड्यूल इंटरनेट की सहायता से आपके सिस्टम में आसानी से डाउनलोड हो जाएगा, देन ऑटोमेटिक इंस्टॉल भी हो जाएगा। ये इंस्टॉल होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर विंडोज पावरशेल या फिर कमांड प्रॉम्प्ट को बढ़िया से यहाँ पर कर देना है क्लोज। और क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, आपके सिस्टम को दो या तीन बार यहाँ पर रिफ्रेश करना। अब ये रिफ्रेश करने से क्या होता है, देखिए जब भी हम किसी एप्लीकेशन को या फिर किसी भी मॉड्यूल को हमारे सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं ना, तो वो प्रॉपर वर्क नहीं करते जब तक हम उसको रिफ्रेश नहीं करते। तो रिफ्रेश करने से हमारी जो मशीन होती है ना, वो भी जो भी करंटली हमने जो भी हमारे सिस्टम में एप्लीकेशन या फिर किसी भी मॉड्यूल को इंस्टॉल किया है, तो उसके साथ हमारी मशीन एडजस्ट हो जाती है और प्रॉपरली वर्क करती है। इसलिए हम हमारे सिस्टम को रिफ्रेश करते हैं। अब जानते हैं कि कैसे हम हमारी फाइल को डॉट ई फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, किसी भी एक python फाइल को ओपन कर लेना है। जैसे कि हमने यहाँ पर एक python फाइल ले रखी है। हमने कुछ टाइम पहले यहाँ पर एक एप्लीकेशन प्रिपेयर किया था, कैलकुलेटर एप्लीकेशन। उसी एप्लीकेशन को कैसे हम डॉट ई फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं ये आज हम जानेंगे। आप अपनी किसी भी फाइल को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए जिस फोल्डर में आपकी फाइल प्रेजेंट है ना, उस फोल्डर में जाकर आपको शिफ्ट दबाकर राइट क्लिक करना है। इससे क्या होगा, आप जिस फोल्डर में अपना विंडोज पावरशेल या फिर कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना चाहते हो वहां पर आपका विंडोज पावरशेल या फिर कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। देन आपको क्या करना है, यहाँ पर pyinstaller का यूज करना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ pyinstaller. अब ठीक है, हमने यहाँ पर हमारे मॉड्यूल का नाम लिख दिया। इसके बाद आपको क्या करना है, उस फाइल का नाम लिखना है जिस भी फाइल को आप डॉट ई फाइल में कन्वर्ट करना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल हमारी फाइल का नाम क्या है ये अगर आपको चेक करना है तो देखिए यहाँ पर फाइल का नाम लिखा है प्रोजेक्ट कैलकुलेटर एप्लीकेशन। तो मैं यहाँ पर इस फाइल का नाम लिख दूंगा। तो मैं यहाँ पर प्रो लिखकर टेप प्रेस करता हूँ। देखिए जब भी आप किसी फाइल को अधूरा नाम लिखकर, मतलब आधा नाम लिखने के बाद अगर आप टेप प्रेस कर देते हो तो आपका सिस्टम क्या करता है, उस फाइल से रिलेटेड जो भी नेम आपके सिस्टम में प्रेजेंट होती है उस फाइल का नाम ऑटो फिल कर देता है। ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब ये लिखने के बाद मैं जैसे ही इंटर प्रेस करता हूं तो ये हमारा जो भी सिस्टम है ना वो बढ़िया से हमारी फाइल का एक डॉट ई फाइल प्रिपेयर करके देगा। तो इसको थोड़ा टाइम लगेगा, इसको हमें टाइम देना चाहिए। इसके बाद हम वापस स्टार्ट करते हैं। तो बहुत ही बढ़िया से गाइस देखिए यहाँ पर कंप्लीटेड सक्सेसफुली लिखा आ चुका है, मतलब हमारी यहाँ पर एक डॉट ई फाइल प्रिपेयर हो चुकी है। अब आपको चेक करना है कि आपकी जो फाइल थी python की उसकी डॉट ई प्रिपेयर हो चुकी है या नहीं। तो आपको अगेन जाना है उसी फोल्डर में जहां पर आपकी python की फाइल प्रेजेंट थी, वहां पर आपको एक डिस्ट नाम का फोल्डर मिल जाएगा जिसको आपको ओपन करना है। उसके बाद आपकी जो भी फाइल थी ना उसी फाइल के नेम के ऊपर आपको यहाँ पर एक फोल्डर मिलेगा। जैसे ही आप उस फोल्डर को ओपन करोगे तो बढ़िया से आपको यहाँ पर एक डॉट ई फाइल मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ पर ये बहुत सारी फाइल प्रिपेयर हो चुकी है। देखिए यहाँ पर ये तीन चार फाइल है। अब आप चाहते हो कि सर हम ये तीन चार फाइल प्रिपेयर करेंगे, बिल्कुल आपको जब भी किसी पर्सन को शेयर करना हो तो आपको ये तीनों चारों फाइल जो यहाँ पर आई है आपके सिस्टम के साथ, मतलब pyinstaller मॉड्यूल ने आपको दी है, इन चारों फाइल को आपको आपके फ्रेंड को शेयर करनी होगी। तो आप बोलोगे सर ये तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, तो मैं आपको इसका आसान तरीका भी बताऊंगा, लेकिन इसके पहले हम हमारा जो भी कैलकुलेटर एप्लीकेशन है ना वो प्रॉपर वर्क करता है या नहीं ये चेक कर लेते हैं। तो अगेन यहाँ पर डॉट ई फाइल पर डबल क्लिक करेंगे और हमारा यहाँ पर देखिए बढ़िया से कैलकुलेटर आ चुका है। अब हमारे इस कैलकुलेटर को चेक कर लेते हैं कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पर माइनस फाइव कर देता हूँ, इक्वल टू क्या होगा 93। बढ़िया से देखिए गाइस हमारे यहाँ पर कैलकुलेटर एप्लीकेशन पूरी तरह से वर्क कर रहा है। लेकिन यह भी एक आसान तरीका नहीं है किसी भी फाइल को डॉट ई में कन्वर्ट करने का। तो आसान तरीका क्या होगा ये भी आपको पता होना चाहिए। तो अगेन हम यहाँ पर क्या करेंगे, ये जितनी भी फाइल्स हमारे pyinstaller नाम के मॉड्यूल ने हमें दी है ना पाइथन फाइल के अलावा, इन सभी को हम यहाँ पर क्या करेंगे, डिलीट कर देंगे। अब डिलीट करने के बाद हमारा सिस्टम इन सभी को डिलीट करेगा। देन अगेन ये प्रोसेस हमें फॉलो करनी है। कौन सी, आपको यहाँ पर क्या करना है, शिफ्ट दबाकर राइट क्लिक करना है, आपका जो भी विंडोज पावर शेल या फिर कमांड प्रॉम्प्ट आपको यहाँ पर ओपन करना है, उसको ओपन करना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर सिंगल क्लिक करके हमारा विंडोज पावर शेल ओपन कर लेंगे। उसके बाद अगेन आपको सेम कमांड लिखना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ pyinstaller, ठीक है, pyinstaller हमारे मॉड्यूल का नाम। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, माइनस माइनस वन फाइल लिखना। अब वन फाइल लिखने से आपका प्रॉफिट यहाँ पर क्या होगा, देखिए अभी आपके पास तीन चार फाइलें आ रही थी, डिस्ट नाम का एक फोल्डर आ रहा था, उसके बाद एक स्क्रिप्ट नाम का फोल्डर आ रहा था, उसके बाद एक और फाइल आ रही थी। तो इतना कंजेस्टेड मामला आपको शेयर नहीं करना है। आपको क्या करना है, एक सिंगल डॉट ई फाइल किसी भी फ्रेंड या फिर किसी भी सीनियर को आपका प्रोजेक्ट एक सिंगल डॉट ई फाइल में शेयर करना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर लिखना होगा command pyinstaller minus minus one file, then आपकी फाइल का नाम। तो मैं यहाँ पर प्रोजेक्ट लिखकर प्रो लिखकर टेप प्रेस कर देता हूँ, जिससे हमारा सिस्टम उस फाइल का नाम ऑटो फिल कर देगा। ये लिखने के बाद हमें इंटर प्रेस करना है, तो हमारा सिस्टम क्या करेगा, इस प्रोजेक्ट की एक single dot exe file prepare करके हमें देगा। तो इसे हमें कुछ टाइम देना होगा। देन हमारा देखिए यहाँ पर बढ़िया से लिखा आ चुका है कंप्लीटेड सक्सेसफुली। अब अगेन हमें चेक करना है कि हमारी जो फाइल थी या फिर हमारा जो प्रोजेक्ट था उसका एक single dot exe file prepare हुआ है या नहीं। तो अगेन जाते हैं हम हमारे फोल्डर में जहां पर हमने हमारी फाइल को स्टोर किया था, और बढ़िया से गाइस देखिए यहाँ पर तीन चार फाइलें आ चुकी है। लेकिन अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर जो बहुत सारी फाइल्स पहले आ रही थी ना डिस्ट नाम के फोल्डर में, यहाँ पर अब एक सिंगल फाइल आ रही है जिसका नाम है डॉट ई फाइल। यहाँ पर क्लियरली लिखा है project calculator application dot E X E. ये सेम वर्क करेगी जैसे आपके पाइथन की फाइल वर्क कर रही थी। तो हम इसको रन करके एक बार चेक करेंगे, तो हम इस पर डबल क्लिक करते हैं और बढ़िया से गाइस देखिए हमारा यहाँ पर फाइल ओपन हो चुका है और ये हमारा कैलकुलेटर भी आ चुका है। अगेन इसको हम रन करके चेक करेंगे कि हमारा कैलकुलेटर पूरी तरह से वर्क कर रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पर 90 प्लस थ्री कर देता हूँ, ठीक है, तो 93 बढ़िया से गाइस हमारा कैलकुलेटर भी यहाँ पर वर्क कर रहा है। तो आई होप कि आपको यहाँ पर ये चीज समझ में आ चुकी होगी कि कैसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट का एक डॉट ई फाइल प्रिपेयर कर सकते हो, और उसके बाद अगर आपको एक single dot E file prepare करना है वो कैसे करना है, बहुत ही आसान तरीका मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है। तो आप इन चीजों को फॉलो करें और कभी भी आपको किसी भी सीनियर को अगर आपका प्रोजेक्ट शेयर करना हो तो आगे से आप क्या करना, उस प्रोजेक्ट का एक डॉट ई फाइल प्रिपेयर करेंगे, देन आपके सीनियर को शेयर करेंगे। ये बहुत ही प्रोफेशनल तरीका है किसी भी प्रोजेक्ट या फिर किसी भी फाइल को शेयर करने का। अब बात करते हैं हमारी इस प्लेलिस्ट की, जिस प्लेलिस्ट का नाम है Python tutorials for absolute beginners in Hindi. अगर अभी तक आपने इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो काइंडली गाइस एक्सेस कर लीजिए। यहाँ पर आपको पाइथन के सारे टॉपिक मिल जाएंगे। हमने यहाँ पर पाइथन को पूरी तरह से स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन किया है। अगर आपको किसी भी टॉपिक में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नो डाउट आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। लेकिन आपको स्टेप बाय स्टेप सारी सीरीज पूरी तरह से देखना है। किसी भी लेक्चर में डाउट हो देन आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो फिलहाल मैं इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching and I will see you in next video guys.